हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to my YouTube channel Study Point with Ruchi. तो ये UP GK सीरीज़ नाइन, जो कि लोग UPSSSC की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, यूपीपीएससी की कर रहे हैं, लोअर पीसीएस के मेंस की करेंगे, आरआरबी एनटीपीसी की कर रहे हैं, या जो भी जो भी यूपी से रिलेटेड एग्ज़ाम है, जो UP GK क्या है, आरआरबी एनटीपीसी के लिए भी मैं डालती हूँ क्वेश्चंस, तो वो आप देख सकते हैं। Part one, part two already uploaded है और ये सीरीज़ नाइन है UP GK की। करंट अफेयर डेली सुबह आता है, वो आप देख सकते हैं, वो एकदम लेटेस्ट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। तो मेरे चैनल पर आप लोगों को एग्ज़ाम की प्रिपरेशन से रिलेटेड वो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। अभी मैं लास्ट ईयर्स के पेपर भी इस पर अवेलेबल करने वाली हूँ कुछ दिनों में। लेकिन प्लीज़ जो भी लोग ये वीडियो देखते हैं, देख रहे हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर किया करिए कि आपको वीडियो कैसी लगी, और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिए, फ्रेंड्स के साथ share करिए। तो प्लीज़ सब्सक्राइब जिन्होंने अभी तक नहीं करा है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन होगा, उसे हिट ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे आपकी प्रिपरेशन में कोई भी बाधा नहीं आए। आप इजीली, आपको डेली डेली मेरे videos की नोटिफिकेशंस मिलती रहे और आपकी प्रिपरेशन अच्छे से चलती रहे। ऑल the best guys, आप सबको सक्सेस मिलेगी, लेकिन उसके लिए डेली मेहनत करना ज़रूरी है, क्योंकि आपको पढ़ाई के टच में रहना पड़ेगा, आपको डेली अपडेट रहना पड़ेगा। Current affair, UP GK, reasoning, math, Hindi, जो कुछ भी एग्ज़ाम में आना है वो आपको डेली प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। गैपिंग से आपका माइंड भी डाइवर्ट होता है, आपका रूटीन भी चेंज होता है, और एक आपका जो अंदर से मोटिवेशनल आपकी हिम्मत होती है, आपकी जो उस चीज़ को पाने की चाहत होती है, आप एग्ज़ाम में सक्सेस की पाने की चाहत होती है, उस पोजीशन को बैठने की चाहत होती है, वो धीरे धीरे कम हो जाती है। तो डेली अगर आप एक जज्बे से पढ़ेंगे तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं, जो कि UP GK सीरीज़ नाइन का है। निम्न में से कौन सी उत्तर प्रदेश में नहीं बहती? निम्न में से कौन सी नदी है जो उत्तर प्रदेश में नहीं बहती है? गंगा, यमुना, रामगंगा या जास्कर? तो जास्कर जो है ये उत्तर प्रदेश में नहीं बहती है। ऑप्शन डी, जास्कर नदी उत्तर प्रदेश में नहीं बहती है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश में सबसे लंबी नहर कौन सी है? घाघरा नहर, केन नहर, निचली गंगा नहर, शारदा नहर। ये है शारदा नहर। शारदा नहर सबसे लंबी नहर है उत्तर प्रदेश की। ऑप्शन डी। याद करते चलिएगा आप लोग मेरे साथ। केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तासी, उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ चौरासी या उन्नीस सौ तिरासी में? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पिचासी में। ऑप्शन बी उन्नीस सौ पिचासी में।
लाल मिट्टियाँ पाई जाती हैं कहाँ पर? आगरा मथुरा, एटा मैनपुरी में या सीतापुर बाराबंकी में या मिर्ज़ापुर झांसी में? तो ये पाई जाती है मिर्ज़ापुर झांसी में, ऑप्शन डी मिर्ज़ापुर झांसी में। उत्तर प्रदेश में अवनालिका अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित जिला कौन सा है? इटावा, मेरठ, गोरखपुर, फर्रुखाबाद। तो ये है इटावा, ऑप्शन ए इटावा। उत्तर प्रदेश में अवनालिका अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित जिला है इटावा। अगला प्रश्न, माड़ मृदा कहाँ पाई जाती है? दक्षिणी उत्तर प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश या उत्तरी उत्तर प्रदेश? तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में माड़ मृदा पाई जाती है, ऑप्शन बी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न, राज्य का सर्वाधिक ठंडा माह कौन सा होता है? उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा ठंड कौन से महीने में पड़ती है? जनवरी में, दिसंबर में, फरवरी में या नवंबर में? तो जनवरी में सबसे अधिक ठंडा होता है उत्तर प्रदेश, क्योंकि दिसंबर आपके नवंबर से ठंड जो है बढ़ने लगती है, दिसंबर में बढ़ती है, जनवरी में पीक पे होती है, फिर फरवरी से कम होने लगती है। तो जनवरी, ऑप्शन ए, जनवरी माह सबसे ठंडा होता है, जनवरी महीना। शीत ऋतु में वर्षा किस कारण होती है? मानसून, चक्रवात, पर्वत या इनमें से कोई नहीं? तो चक्रवात के कारण शीत ऋतु में वर्षा होती है, ऑप्शन बी चक्रवात। आप लोग बहुत ध्यान से ये क्वेश्चंस देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। कैमूर श्रेणी का निर्माण किस शैल समूह से हुआ है? विंध्यन शैल समूह, बुंदेलखंड, नीस, टर्सरी, क्वाटरनरी। तो ये विंध्यन शैल समूह से हुआ, ऑप्शन ए विंध्यन शैल समूह से हुआ है। अगला प्रश्न, सोनभद्र जिले से कितने राज्यों की सीमा मिलती है? जो सोनभद्र जिला है उससे कितने राज्यों की सीमा मिलती है? पाँच, छः, सात या चार? तो उससे चार राज्यों की सीमा मिलती है, ऑप्शन डी चार राज्यों की सीमा, ऑप्शन डी राइट आंसर है, चार राज्यों की सीमा। तो ये आज थे के थे UP GK सीरीज़ नाइन के क्वेश्चंस। दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आपको ये क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे भी, इंटरेस्टिंग भी लगते होंगे और पढ़ने में जब तक आप इंटरेस्ट नहीं लाएंगे तब तक आपको मज़ा भी नहीं आएगी। इंटरेस्टेड होकर कोई भी चीज़ पढ़ेंगे तो उसको पढ़ने की एक आपको इच्छा भी बढ़ेगी, चाहत भी बढ़ेगी और दूसरी चीज़ आप इस सक्सेस के भी बहुत पास चलते चले जाएंगे। कैसे आप अपनी सक्सेस को अचीव कर लेंगे, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। लेकिन उसके लिए आपको खुद को मोटिवेट करना पड़ेगा, पढ़ने के लिए आपको खुद से ध्यान लगाना पड़ेगा, आपको एक टाइम टेबल, एक चार्ट प्रिपेयर करना पड़ेगा कि मुझे इस टाइम इस सब्जेक्ट को इतना देना है, लेकिन वो टाइम में आपको ध्यान से पढ़ना होगा, बहुत अपने आप को कंसंट्रेट करना होगा। पंद्रह मिनट भी पढ़िए लेकिन कंसंट्रेशन से पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, जो कुछ भी पढ़िए वो आपको याद हो जाए। किसी भी चीज़ को अचीव करने के लिए आपको कंसंट्रेशन की बहुत ज़रूरत होती है। कंसंट्रेशन से पढ़ेंगे, अचीवमेंट जल्दी मिलेगी आपको, सक्सेस जल्दी होंगे आप। तो all the best all of you. जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, I must say कि उनको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। डेली प्रिपरेशन करिए, मैं डेली वीडियो डालती हूँ UP GK सीरीज़ का, आप उसको डेली देखिए। मैं करंट अफेयर डेली डालती हूँ, वो डेली आप अपडेट रहिए। छोटे से वीडियो होते हैं, कोई बहुत लंबे वीडियो नहीं होते हैं, आधे घंटे के, एक घंटे की, या आपको स्पेसिफिक टाइम निकाल कर ये वीडियो देखने पड़ेंगे।
आप 10 से 15 मिनट का वीडियो देखिए, दो तीन घंटे बाद उसको फिर से रिविजन देख लीजिए, फिर से वो वीडियो देख लीजिए, आपको एकदम याद हो जाएगा, वो चीज़ आप भूल ही नहीं पाएंगे। तो फ्रेंड्स, कंसंट्रेशन की बहुत ज़रूरत है। Thanks for watching my video. Stay connect with my channel, keep learning. Please like share subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल को अभी विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thanks for watching friends, bye bye.